घर के बाहर हैं eijaz khan, पर क्या कहना है उनका रुबीना के बारे में जानना चाहते हैं। Hey guys, this is me Yashi, आप देख रहे हैं Bollywood spy. Like, subscribe and hit the bell icon. मुझे भी फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर, ड्रामा डॉट डीवा है मेरा इंस्टा हैंडल। चलिए आपको बताते हैं कि eijaz khan जो कि अभी घर से बेघर हुए हैं, मतलब उनके प्रायर कमिटमेंट्स थे और बहुत ही जल्द अपनी शूटिंग कंप्लीट करने के बाद में वो फिर से ज्वाइन करेंगे, उनका रुबीना के बारे में क्या कहना है। एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जो उन्होंने दिया है डीएनए को, उसमें उन्होंने बताया है कि एक घंटे के वर्जन में रुबीना असल में कैसी हैं वो तो दिखाते ही नहीं हैं, क्योंकि जिस तरीके से वो फेसेस बनाती हैं, जिस तरीके से वो रिएक्ट करती हैं, घर के अंदर सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ही देखा है। इनफैक्ट उन्होंने यहाँ पर रुबीना के फैंस को एंड ऑडियंस को ये अर्ज करी है कि वाकई में आपको ये बाद में पता चलेगा कि रुबीना असल में कैसी हैं। इनफैक्ट उन्होंने इंटरव्यू में ये भी कहा कि जब उनके ऊपर सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का एक्यूजेशन लगा था तब रुबीना ने अपने आप को एक्सप्लेन सही ढंग से नहीं किया था और वो घर वालों को समझती हैं अपने से इंफीरियर। वैसे कड़े दावे किए हैं यहाँ पर eijaz khan ने और रूबी हॉलिक्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो सकते हैं। लाइव फीड पर 24/7 वैसे नज़र रहती है, पर यह बात भी बिल्कुल सही है कि बहुत सारी चीज़ें म्यूट कर दी जाती हैं, कभी-कभार लाइव फीड के कैमरास भी बंद रहते हैं। तो कौन है सही कौन है नहीं ये तो हमें पता नहीं, पर एजाज जिस तरीके से मीडिया हाउसेस को इंटरव्यू दे रहे हैं, इनफैक्ट बीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये पॉइंट आउट किया गया था कि वो काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट साउंड कर रहे हैं, तो आपको तो नहीं लगता है कि एजाज को वाकई में रुबीना के ऊपर गुस्सा है या फिर वो सच कह रहे हैं? आप बताइए अपनी राय, देखते जाइए bollywood spy. मेरा नाम है यशी।